Mount Carmel Church Ajmer YouTube channel से जुड़े सभी सब्सक्राइबर और दर्शकों को जल्द आने वाले प्रभु यीशु मसीह के मधुर मीठे नाम में आज की शाम हमारे इस Daily Bread कार्यक्रम में आप सबका अभिनंदन करते हैं। आशा करते हैं आप अच्छे होंगे। परमेश्वर ने आज तक आपको संभाला, दिन भर आपको संभाला, उस बात के लिए हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं। आइए आज शाम की समय हम प्रार्थना के साथ इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं। प्यारे परमेश्वर पिता, हम तेरा धन्यवाद करते हैं सुंदर समय के लिए प्रभु जो तूने हमारे जीवन में दिया। हम मिट नहीं गए, ये तेरी महाकरुणा का फल है। प्रतिभोर तेरी करुणा हमको नया बनाती है। दिन भर तू हमको जय के उत्सव में लेके चला। प्रभु जी, भारी भयंकर महामारी के बीच कोविड नाइन्टीन से तूने बचाकर अपनी पनाह में रखा। तेरा धन्यवाद, तेरी स्तुति, तारीफ, महिमा, प्रशंसा करते हैं। प्यारे खुदा परमेश्वर, कुछ देर तेरी उपासना, आराधना और वचन के अंदर जाना चाहते हैं और चाहते हैं कि खुदा कुछ समय तेरे साथ बिताएं, तेरी उपस्थिति में बिताएं। इसलिए तू हमारी अगुवाई और मदद कर। धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। अजीज़ों, ये समय होगा कि हम कुछ देर प्रभु की आराधना में जाएंगे और पास्टर एनोश और उनकी टीम हमारे साथ है। हम मिलकर प्रभु की आराधना करेंगे। हालेलुया।
आइए मिलके प्रभु के नाम को महिमा देते हुए इस गीत को गाएंगे। मुक्ति का नायक वो जय मुझे देता है, मुझ में वो जीवित है और ये कितना आनंद है। मुक्ति का नायक वो जय मुझे देता है, मुझ में वो जीवित है, कितना आनंद है। सभी आएंगे। मुक्ति का नायक वो जय मुझे, जय मुझे देता है, मुझ में वो, मुझ में वो जीवित है, कितना आनंद है। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हालेलुया, आमीन, हालेलुया, ओ हालेलुया, आमीन। मैं गाते गाते रहूंगा, रोज नाचते नाचते गाऊंगा, मैं गाते गाते रहूंगा, रोज नाचते नाचते गाऊंगा, और दौड़ते दौड़ते कहूंगा, और दौड़ते दौड़ते कहूंगा, मेरा यीशु जिंदा हुआ, मेरा यीशु जिंदा हुआ। मुक्ति का नायक जय मुझे देता है, मुझमें वो जीवित है, कितना आनंद है। हालेलुया। मुक्ति का नायक जय मुझे देता है, ओ मुझमें वो जीवित है। हालेलुया। कितना आनंद है। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, ओ हालेलुया, आमीन, ओ हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। वो खोजते खोजते आया, मुझे गले लगाया अपने। वो खोजते खोजते आया, मुझे गले लगाया अपने। मेरे पापों को क्षमा किया, मेरे पापों को क्षमा किया, नए सिरे से मुझे बनाया, नए सिरे से मुझे बनाया। मुक्ति का नायक जय मुझे देता है, मुझमें वो जीवित है, कितना आनंद है। हालेलुया। मुक्ति का नायक जय मुझे देता है, मुझमें वो, मुझमें वो जीवित है, कितना आनंद है। हाथों को हिला के गाएंगे। हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हो हो हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हो हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन। ओ हो हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया, आमीन, हालेलुया। ओ संभालने वाले तेरी जय हो, जय दिलाने वाले तेरी जय होवे सदा। ओ संभालता तू, तू महान है।
आइए अपनी आँखों को बंद करके उसकी आराधना में खो जाएँ। तू बड़े मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तू बड़े मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तेरे नाम के लिए जिए हम, यीशु नाम के लिए जिए हम, हाँ, तेरे नाम के लिए जिए हम, ओ अब्बा यीशु नाम के लिए जिए हम। तू बड़े मैं घटूं, मैं घटूं, मेरे जीवन से, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले, तुझे मिले। तू बड़े, आराधना करे प्रभु की, मैं घटूं, हाँ, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बड़े और मैं घटूं। स्तुतियों के बीच में विराजमान प्रभु, तू बड़े और मैं घटूं, तू बड़े मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले, तुझे मिले। तू बड़े अब्बा पिता मैं घटूं, ओ यीशु राजा, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। यीशु नाम में है चंगाई, यीशु नाम में है रिहाई, हाँ, यीशु नाम में है सच्चाई, हाँ, यीशु नाम में।
है भलाई। तू बढ़े मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले अब्बा पिता। तू बढ़े मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले। तू मेरा है मैं तेरा हूँ, तू मेरा है मैं तेरा हूँ, तू मेरा है मैं तेरा हूँ, तू मेरा है मैं तेरा हूँ। है खुदा मेरे खुदा। हर एक जन बोले मेरा जीवन तेरा खुदा, तेरा खुदा है खुदा, हालेलुया, मेरे खुदा, मेरा जीवन तेरा खुदा, तेरा खुदा, सिर्फ तेरा खुदा, ओ अब्बा तेरा खुदा, यीशु तेरा है, ये जीवन तेरा है, ये जीवन तेरा, ओ अब्बा ये जीवन तेरा है, यस फादर, ये जीवन तेरा। प्रभु अपने आप को तेरे आगे समर्पित करते हैं। ये सब कुछ तेरा है प्रभु, सब कुछ तेरा दिया हुआ है खुदा, और तू हमसे चाहता है कि हम तेरी महिमा करें, तेरा गुणानुवाद करें। होने दे प्रभु हमारे जीवन से सदैव तू बढ़ता जा प्रभु, और हम घटते चले जाएं। आइए प्रियो, प्रभु के दास के द्वारा उसके जीवित और सामर्थी वचन को सुनेंगे जो प्रभु ने आज हमारे लिए रखा है।
प्रभु को धन्यवाद देते हैं, एक अच्छी आराधना हम प्रभु को चढ़ा पाए। और अब हमें समय है कि हम परमेश्वर के वचन की ओर जाएं। तो आइए हम परमेश्वर के वचन की ओर जाने के लिए मत्ती रचित सुसमाचार और उसका 20वां अध्याय और उसके 24 पद से लेकर के 28 पद तक पढ़ेंगे।
ये सुनकर दसों चेले उन दोनों भाइयों पर क्रुद्ध हुए।
हम्म।
यीशु ने उन्हें पास बुलाकर कहा, तुम जानते हो कि अन्य जातियों के हाकिम उन पर प्रभुता करते हैं और जो बड़े हैं वे उन पर अधिकार जताते हैं, परंतु तुम में ऐसा नहीं होगा। परंतु जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वह तुम्हारा सेवक बने, और जो तुम में प्रधान होना चाहे वह तुम्हारा दास बने। जैसे कि मनुष्य का पुत्र वह इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, परंतु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करें और बहुतों की छुड़ौती के लिए अपने प्राण दे।
आमीन, प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, पिछले आ, दिन में, मतलब यानी कल में, हम जब परमेश्वर के वचन को पढ़ रहे थे और सुन रहे थे तो हमने देखा कि जब्दी के पुत्रों की माता प्रभु यीशु मसीह के पास आकर उससे निवेदन करने लगी कि आ, मेरे जो दो बेटे तेरे चेले हैं, होने दे कि ये एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाएँ बैठे। यीशु मसीह ने उस महिला से कहा, तू नहीं जानती कि तू क्या मांगती है। और यीशु मसीह ने यह बताया कि जो प्याला मैं पीने पर हूँ, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, जो बपतिस्मा मैं लेने पर हूँ, क्या तुम लोगे? और उस महिला के उत्तर के बारे में हमने सुना, उन दोनों चेलों के उत्तर के बारे में हमने सुना। आज कई बार परमेश्वर हमसे भी कई प्रश्न करता है। जब हम परमेश्वर से कुछ मांगते हैं तो परमेश्वर हमसे कुछ कुर्बानी करने को बोलता है, जगह छोड़ने को बोलता है, गलत संगति छोड़ने को बोलता है। आ, तो हम बोलते हैं प्रभु देखो ये तो मुश्किल है, अगर आपको देना है तो वैसे ही दे दो। लेकिन यहाँ इन दोनों चेलों ने और उसकी माँ ने कहा, हाँ प्रभु, हम उस प्याले को उठाने को तैयार हैं, उस बपतिस्मे को लेने को तैयार हैं, यानी वो दुखों में से जाने के लिए अपने आप को तैयार कर लेते हैं। लेकिन जब ये बातें चल रही थी तो ये जो दस चेले थे यीशु मसीह के और जब्दी के पुत्रों की माता का जो वार्तालाप था उसको सुन रहे थे। और जब वो वार्तालाप सुन रहे थे तो उनकी, उनके वार्तालाप में ये था कि मरियम, सॉरी, उसकी जब्दी के पुत्रों की माता जो थी वो आ, आकर ये कहने लगी कि एक को बाएँ बैठाए और एक को दस दाएँ बैठाए। हालाँकि यीशु मसीह ने ये कह दिया कि दाएँ और बाएँ बैठाने का मैं काम मेरा नहीं है, लेकिन दस जो चेले थे वो जो थे वो इस बात से बड़े दुखी हुए और क्रोधित हो गए और कहने लगे, ओह ये जो मम्मी आई है ये तो बड़ी स्वार्थपूर्ण बात कर रही हैं। अगर एक को यीशु मसीह दाएँ बैठा लेगा, एक को बाएँ बैठा लेगा, तो हम क्या रोंगे में परमेश्वर के प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं? हम क्या यूँ ही आए हैं यीशु मसीह के पीछे? और ये जो था, हम देखते हैं कि यहाँ एक ग्रुपलिज्म ने जन्म लिया। कलीसिया में भी कई बार कुछ छोटी-छोटी बातों को लेकर विश्वासी लोग ग्रुप बना लेते हैं। अब एक ग्रुप जो है दूसरे ग्रुप पर गुस्सा कर रहा है। यहां लिखा हुआ है बिल्कुल स्पष्ट रूप से, यह सुनकर दसों चेले उन दोनों भाइयों पर क्रुद्ध हो गए। क्रुद्ध हो गए का मतलब समझते हैं ना, गुस्सा करने लगे। यार ये कोई बात होती है क्या? एक दाएँ बैठ जाएगा, एक बाएँ बैठ जाएगा, तो हमारा क्या होगा? इस प्रकार से वहाँ हम देखते हैं कि बारह चेले जो एक मन थे, एक मत थे, एक मुँह थे, यहाँ एक थोड़ी सी स्वार्थ आने के कारण उनका अंदर एकता भंग हो गई। और मेरे अजीजों, शैतान का काम ही यही है कि हमको डिवाइड कर देता है, हमारी एकता को भंग कर देता है। हम जो एक मन होते हैं उनको डिवाइडेशन में डिवाइड कर देता है, मतलब बांट देता है, हमें डिवाइड कर देता है। और यहाँ हम देख रहे हैं कि अब दस चेले उन दो चेलों के ऊपर क्रोधित हो रहे हैं। ऐसा थोड़ी होता है कोई, ऐसा बोल रहे होंगे तुम अगर एक जना दाएँ बैठ जाएगा, एक बाएँ बैठ जाएगा, तो पतरस ने बोला होगा मैं कहाँ जाऊँगा, यूहन्ना ने बोला होगा मैं कहाँ जाऊँगा, और दूसरे जो चेले थे दूसरे उन्होंने बोला होगा मैं कहाँ जाऊँगा। इस प्रकार से बड़ा मतभेद वहाँ पर उत्पन्न हो गया। परंतु यीशु मसीह ने उनको अपने पास बुलाया, बारहों को अपने पास बुलाया। यहां लिखा है पच्चीस पद में, यीशु ने उन्हें पास बुलाकर कहा। यीशु मसीह ने उनका टंटा सुन लिया, उनका क्रोध हो, क्रोधित होना देख लिया, और जो डिवाइडेशन थे दस एक हो गए, दो अलग हो गए, इन बातों को देखकर यीशु मसीह ने उन बारह चेलों को अपने पास बुलाया और बड़े प्यार से यीशु मसीह ने उनसे बात की और उन्हें समझाया कि ये बड़ा होना, छोटा होना, एक बाएँ बैठना, एक दाएँ बैठना, ये सब बातों पर विवाद करने का समय नहीं है। शायद ये भी कहा होगा यीशु मसीह ने, शायद ये तो अभी दुख का समय है, पकड़वाए जाने का समय है, और तुम लोग जो हैं अपने छोटा होना, बड़ा होना और एक को दाएँ और एक को बाएँ बैठने की लगी पड़ी है। आज भी मैं आपको बताना चाहता हूं इसी तर्ज पर, कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है, और कुछ विश्वासी अपने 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 आप में अपने आप को बहुत कुछ समझते हैं। जो दूसरा है, छोटा है, उसको हकीर समझते हैं। लड़ाई और झगड़े उत, उत्पन्न हो रहे हैं, डिवाइडेशंस उत्पन्न हो रहे हैं। एक विश्वासी परिवार दूसरे विश्वासी परिवार के साथ टंटा करके बैठा हुआ है, पति पत्नी से टंटा करके बैठी हुई है, पत्नी घर जा करके बैठी हुई है, पति घर जाके बैठा हुआ है, पति पत्नी के बीच में तनाव है। अरे ये टंटा करने का समय नहीं है भाई। यीशु मसीह को पता है कि मेरा पकड़वाए जाने का समय निकट है और ये लोग अभी जो हैं डिवाइडेशन में जा रहे हैं। तो यीशु मसीह ने बड़े प्यार के साथ उनको बैठाकर उनसे कहा कि तुम जानते हो कि अन्य जाति के हाकिम और उन पर प्रभुता करते हैं। अन्य जाति जो होते हैं, जो परमेश्वर को नहीं जानते हैं, उन लोगों के अंदर बड़ा छोटा होता है, अधिकारी होते हैं, और वो जो छोट बड़ा जो होता है वो छोटे पे राज्य करता है। लेकिन तुम्हारे अंदर मसीहत में बराबर अधिकार दिया जाता है। और मैं यहां आपको रुक करके एक बात बता देना चाहता हूं। मुझे नहीं मालूम अन्य जातियों के बीच में पत्नी को जो है जो दर्जा दिया जाता है, स्त्री को जो दर्जा दिया गया है, वो पुरुष के, के नीचे रखा गया है, और पुरुष उसको किस तरीके से लेता है ये आप सब जानते हैं। हम्म? कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं कि स्त्री तो जो है वो पाँव की जूती है, जब मर्जी आए फट जाए तो बदल लो, या हकीर समझते हैं। पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, मसीहत में दोनों को बराबर का दर्जा दिया गया है। इसमें कोई दर, द, दुन, वो नहीं है कि पुरुष प्रधान है मसीहत में भी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पुरुष इतना प्रधान है कि वो अपनी पत्नी को कुचल देगा। परमेश्वर ने पति पत्नी दोनों को बराबर का दर्जा दिया है। मसीहत में बराबर का दर्जा दिया गया है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि आज का प्रचार सुनने के बाद थोड़ी देर के बाद आप अपने पति को बोलो, देखो सुना पादरी साहब ने क्या बोला था। इसका अर्थ ये नहीं है। पर प्रभु का वचन बताता है कि अन्य जातियों में हाकिम होते हैं, अन्य जातियों में बड़ा जो है वो छोटे पर प्रभुता करता है और धनवान जो है वो गरीब पर प्रभुता करता है। इस प्रकार का सिस्टम वहां पर पाया जाता है। पर कलीसिया में कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है। कलीसिया में कोई आ, किसी प्रकार का मतभेद नहीं है, कोई अमीर और गरीब का मतभेद नहीं है, कोई ऊंचे पद पर और कोई नीचे पद पर नहीं है। तुम्हारे अंदर सब कुछ बराबर होना चाहिए। प्रेज द लॉर्ड। और चेले इस बात को सुन रहे थे, और जब चेले इस बात को सुन रहे थे तो यीशु मसीह ने उस बात का और ज्यादा लाभ उठाते हुए 26वें पद में उनसे कहा, परंतु तुम में ऐसा ना होगा। अन्य जातियों में बड़े और छोटे का भेदभाव होता है, लेकिन तुम में ऐसा नहीं होगा। यानी कलीसिया में, परमेश्वर के राज्य में कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, कोई श्रेष्ठ नहीं है, कोई नीचा नहीं है, कोई ऊंचा नहीं है। हम सब बराबर हैं। और परमेश्वर का वचन यहां पर बताता है, 26वें पद को पढ़ेंगे ब्रदर।
परंतु तुम में ऐसा नहीं होगा,
तुम में ऐसा नहीं होगा, कोई छोटा नहीं है तुम्हारे अंदर और कोई बड़ा नहीं है तुम्हारे अंदर। और
परंतु जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे
अब यीशु मसीह ने अपनी बात कही कि यदि तुम में से कोई बड़ा बनना चाहता है तो उसे क्या करना है?
वह तुम्हारा सेवक बने, सेवक बने।
तो क्या करें? सेवक बने। मेरे अजीजों, आज शाम में आपको एक बात बताना चाहता हूं। सेवकाई हमेशा नीचे से शुरू होती है और ऊपर की ओर जाती है। इसका एक बेस्ट उदाहरण आपको मैं बाइबल में से देना चाहता हूं। अगर आप ऊंचे पे जाना चाहते हैं तो पहले आपको खड्डे में जाना पड़ेगा, नीचे जाना पड़ेगा। यूसुफ नाम का एक चरित्र जो उत्पत्ति की किताब में मिलता है, उसने अपने देह के दिनों में, बचपन में बहुत सारे स्वप्न देखे हैं। उसके स्वप्न के कारण ही वो जो है अपने भाइयों के, अ, जो है वो शिकार हो चुका है, भाइयों का गुस्से का शिकार हो चुका है। और भाइयों ने पकड़कर उसे उसके कपड़े उतारे और उसके दर्शन के कारण और उसके स्वप्न के कारण उसे खड्डे में उतार दिया, कुएं में उतार दिया। और उस कुएं में से थोड़ी देर के बाद में उसे निकालकर उसे 20 चांदी के सिक्कों में इस्माइलियों के हाथ में गुलाम होने के लिए बेच दिया। और जब इस्माइलियों ने उन्हें खरीदा तो वो मिस्र देश के अंदर उसे ले गए और वहां उसको उन्होंने फिर आगे बेच दिया, शायद धन कमा लिया। अब अगर अपन देखते हैं कि वो जो यूसुफ जो था वो मिस्र देश में गुलाम बनकर के पहुंचा था, गुलामी करने के लिए पहुंचा था। और ऐसा पहले के ज़माने में बताते हैं कि जब किसी गुलाम को नीलाम किया जाता था तो उसके कम, उसके तन पर कपड़े भी नहीं होते थे। आज यूसुफ के हालात ऐसे हैं, उसके तन पर कपड़े नहीं हैं और उसे किसी व्यक्ति ने खरीद लिया।
उसका नाम है पोतीपर। मिस्र देश के अंदर एक अच्छे पद पर पदासीन एक व्यक्ति ने उसे खरीद लिया और अपने घर में ले जाके रख दिया ताकि वो उस घर के अंदर सफाई करे और कामकाज करे। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि क्या काम दिया होगा यूसुफ को, जो एक गुलामी की हैसियत से खरीदा गया था, गुलाम की हैसियत से मिस्र देश में था। शायद वो पोछा लगा रहा होगा, झाड़ू लगा रहा होगा, पर मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि तुम में कोई बड़ा बनना चाहता है तो छोटा बन जाए, निम्न बन जाए, नम्र बन जाए और नीचे से काम को शुरू करे। और यूसुफ ने अपने काम को, अपने उस दर्शन के काम को, उस स्वप्न को पूरा करने के लिए शायद पोतीपर के घर में पोछा लगाना शुरू किया। और उसके बाद उसका काम इतना पसंद आया और उसके कामों के कारण उसके स्वामी ने उसे उसी जगह पर सुपरवाइजर बना दिया। सुपरवाइजर बनने के बाद मेरे अजीजों, आप सब जानते हैं कि उसका जीवन किस प्रकार से आगे बढ़ा। और एक समय ऐसा भी आया कि वो जेल खाने में पहुंच गया, लेकिन जेल खाने से निकाला गया तो जेल खाने से सीधा महल में पहुंचा। और क्योंकि वो परमेश्वर से डरता था, निपुण था, स्वप्न का अर्थ बताना उसके बाएं हाथ का खेल था, क्योंकि परमेश्वर उसके अंदर था और वो उस देश का प्रधानमंत्री बना। यानी राजा के बाद उसी का हुक्म जो है वो चलता था, सिग्नेचर उसी के होते थे। इतना बड़ा अधिकारी बन गया। हमेशा एक बात जिंदगी में ध्यान रखना, अगर आप सेवक बनने के लिए तैयार हैं, एक बड़ी मिनिस्ट्री करना चाहते हैं, तो आपको मिनिस्ट्री हमेशा नीचे से शुरू होती है। आप नीचे आ जाइए, नम्र बनते चले जाइए, परमेश्वर आपको ऊंचा उठाता चला जाएगा। Praise the Lord. और जितना आप अपने आप को नीचे ले जाएंगे, परमेश्वर उतना ही आपको ऊंचे पे लेके जाएगा।
यीशु मसीह ने कहा, तुम में कोई बड़ा बनना चाहता है तो सेवक बन जाओ। यूसुफ सेवक बन गया, यूसुफ गुलाम बन गया, छोटे से छोटा काम करने को तैयार हो गया। आज बहुत सारे लोग हैं जो सेवकाई तो करना चाहते हैं, परंतु यदि उनसे कहा जाए कि जरा चर्च में आकर के दो घड़ी बैठ जाओ, या चर्च में आकर के कुर्सियाँ साफ करवा दो, या चर्च में आकर के थोड़ा सा काम करवा दो, या कोई सामाजिक काम हो रहा है उसमें हाथ बंटवा दो, दे आर नॉट रेडी. बस सेवकाई करनी है। क्या करना है? प्रचार करना है। कुर्सी दे, प्रचार दे दो बस। प्रचार को ही बहुत सारे सेवकों ने सेवकाई समझ रखा है। परंतु मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या प्रचार करना ही सेवा है? क्या कलीसिया में जहाँ लोग परमेश्वर की आराधना के लिए इकट्ठे होते हैं, वहाँ कुर्सियाँ साफ करना, दरी बिछाना या टॉयलेट साफ कर देना, क्या ये सेवा नहीं है? मेरे अजीजों, ये सारे काम मैंने अपने जीवन में किए हैं। एक समय था जब चर्च की सफाई भी हम करते थे, पानी भी भर के लाके हम रखते थे, और अन्य और कामों को अंदर भी, और आज की तारीख में भी छोटे से छोटा काम करने के लिए आज भी हम तैयार हैं। आज भी यदि चर्च में झाड़ू देने के लिए या पोछा मारने के लिए या सफाई करने के लिए कोई नहीं है तो हम तैयार हैं और करते भी हैं। जब आप सेवकाई की बात करते हैं, आप में से मैं पूछना चाहता हूँ, कितने लोग ऐसे हैं जो छोटे से छोटा काम करने के लिए या सेवक बनने के लिए तैयार हैं? पाँव धुलवाने को आप तैयार हैं, पाँव धोने को तैयार नहीं। पाँव दबवाने को आप तैयार हैं, पाँव दबाने के लिए तैयार नहीं। आप बीमार हो जाएँ, लोग आपके पाँव दबाएँ, आपके, आपकी सेवा टहल करें, आप ये चाहते हैं, लेकिन कोई अगर दूसरा बीमार है उसको आप पूछने जाने के लिए भी तैयार नहीं। क्यों? हम तो सेवक हैं, पादरी हैं, बड़े हैं। मेरे अजीजों, सेवकाई हमेशा बॉटम से शुरू होती है। अगर आपको ऊँचे पे जाना है तो आपको नीचे आना पड़ेगा। मैं यहाँ पे हमेशा एक बात बोलता हूँ, आकाश में उड़ने की मनाही नहीं है। हवाई जहाज भी आकाश में उड़ता है, लेकिन एक समय उसके जीवन में ऐसा आता है जब उसे धरती पर आना पड़ता है और धरती से जुड़ना पड़ता है। तो आकाश में उड़िए, धरती से जुड़े रहिए।
ऊँची सेवकाई कीजिए, पर छोटे कामों में जुड़े रहिए। छोटा काम करने के लिए मन रखिए बस। मेरे अजीजों, परमेश्वर का वचन कहता है, यीशु मसीह ने उनसे कहा, तुम में कोई बड़ा बनना चाहता है तो तुम सेवक बन जाओ, सेवा शुरू कर दो, लोगों के घाव पहुँचना शुरू कर दो। लोग आपको अपना चरवाहा कब मानेंगे? जब आप अपना चरवाहेपन का कार्य प्रकट करेंगे। भेड़ आपको अपना चरवाहा कब मानेगी? जब आप भेड़ को अच्छा खाना खिलाएँगे। जब भेड़ को आप, जब वो दुखी है, तकलीफ में है, संकट में है, परेशानी में है, तो उसका घाव को ऊपर दाखरस और तेल मलेंगे। मेरे अजीजों, जब भी कोई परिवार संकट में जाता है, हमारा फर्ज और कर्तव्य बनता है, एक चरवाहे का फर्ज और कर्तव्य बनता है कि वो उसके संकट और परेशानी में उसका साथ दे या खड़ा हो। पर बहुत से लोग ऐसे हैं जो बीमार होते हैं, संकट में जाते हैं, परेशानी में जाते हैं, पर पादरी को बताते नहीं। अब पादरी खुदा नहीं है, ये ध्यान रखना। फिर बाद में आरोप लगाते, भाई साहब आप हमको, हम तो संकट में थे, आपने हमें पूछा ही नहीं। अरे भाई तुमने बताया ही नहीं हमको। जिन्होंने बताया उनके साथ हम आज भी खड़े हैं और खड़े रहेंगे। आप बताओगे तो हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे, आप हमसे सलाह लोगे तो हम आपको सलाह भी देंगे। आप हमसे निवेदन करोगे कि एक कोस बेगार में चलो भाई साहब हमारे साथ, तो हम दो कोस जाने के लिए तैयार हैं, <coughs> क्योंकि हमने मसीह से यही सीखा है। परंतु आप आके आग्रह ही नहीं करते, बताते ही नहीं। शायद आप बताना नहीं चाहते, शायद आप अपनी हमारी मदद लेना नहीं चाहते, शायद आपको हमारी प्रार्थनाओं की जरूरत नहीं है। परंतु यहाँ यीशु मसीह साहब बोलते हैं कि जो बड़ा बनना चाहता है वो सेवक बने। And I want to tell you one thing, Jesus, यीशु मसीह इसका सबसे बड़ा एक अच्छा उदाहरण है। बाइबल में हर जगह यीशु मसीह ने अपने आप को मनुष्य का पुत्र करके घोषित किया, जबकि था वो परमेश्वर का पुत्र। कितनी जगह नए नियम में आप कितनी जगह देखेंगे कि ये मनुष्य का पुत्र, मनुष्य का पुत्र। क्यों प्रभु यीशु मसीह मनुष्य का पुत्र कह रहा है, जबकि था वो परमेश्वर का पुत्र? परमेश्वर का पुत्र होने पर भी उसने परमेश्वर को अपने वश में रखने की वस्तु नहीं समझा। आज चार बीमार आपसे अच्छे हो जाते हैं प्रार्थना से आपके, तो आप परमेश्वर को जेब में लेके घूमते हो और ये समझते हो परमेश्वर मेरे जेब में है।
परमेश्वर को आप वश में नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ लिखा है, और 27 पद को पढ़ दे ब्रदर,
और जो तुम में प्रधान होना चाहे
जो तुम में बड़ा बनना चाहता है, प्रधान बनना चाहता है, अधिकारी बनना चाहता है,
वह तुम्हारा दास बने, दास बने।
वो क्या बने? आप दास बनने को तैयार नहीं हैं, आप दास बनने को तैयार नहीं हैं, आप किसी के पांव धोने को तैयार नहीं हैं, आप किसी के पांव दबाने को तैयार नहीं हैं, आप किसी, किसी के कष्ट में खड़े होने को तैयार नहीं हैं, आप किसी की हारी बीमारी में पूछने जाने को तैयार नहीं हैं, आप किसी की मौत मैयत में जाने को तैयार नहीं हैं। और लोग मुझे मिनिस्टर समझें। अरे भाई, मिनिस्टर कैसे समझेंगे तुझे? मेरे अजीजों, मैं कई बार बोलता हूं, आज फिर एक और बार बोलूंगा, अधिकार प्राप्त किया जाता है। मैं यदि किसी व्यक्ति को डांटना चाहता हूं तो मुझे डांटने का अधिकार प्राप्त करना पड़ेगा, और डांटने का अधिकार प्राप्त करने के लिए मुझे उससे प्रेम करना पड़ेगा। उसके कष्टों के समय में, परेशानियों के दौरान मुझे उसके साथ खड़ा होना पड़ेगा। तब एक समय आएगा वो मेरी डांट भी सुनेगा। क्या आप मेरे साथ हैं? हम किसी के लिए कुछ करना नहीं चाहते, किसी के दुख में सुख में खड़ा होना नहीं चाहते, बड़ा बनना चाहते हैं, बस सीधा प्रचार करना चाहते हैं। क्या आप मेरे साथ हैं? सीधा हम प्रचार की ओर जाना चाहते हैं। प्रचारक बना दो, पुलपिट दे दो। जब ये पुलपिट किसी और को नहीं शेयर की जाती तो भी लोगों को इस बात से भी परेशानी है कि केवल पास्टर राजेंद्र डेविड ही प्रचार करते हैं और कोई प्रचार करने के लिए किसी को देते नहीं है। क्या और कोई पादरी नहीं है? मैं तो तैयार हूं, पर जो पासबान हैं उनका यह कहना नहीं नहीं, हम खुद आपको सुनना चाहते हैं। और कलीसिया भी ये चाहती है। कह रहे नहीं आओ, ये मेरा विषय नहीं है, लेकिन प्रभु का वचन कहता है तुम में जो प्रधान होना चाहता है वह दास बने। दास का मतलब समझते हैं आप? गुलाम बने।
क्या आप दास बनने को तैयार हैं? आप दास की तरह एक्ट करने को तैयार हैं? हम चाहे कितने भी बड़े पास्टर हैं, मैं मेरी कह रहा हूं, मैं भले कितना भी लोगों को संबोधित करने वाला बड़ा पास्टर हूं, या आप मुझे बड़ा समझते हैं, परंतु मैं अपने आप को परमेश्वर के राज्य में हमेशा छोटा ही समझता हूं। मेरे अजीजों, और जितना छोटा मैं बनता जाता हूं, परमेश्वर मुझे आशीष देता चला जाता है। 27 पद स्पष्ट रूप से यीशु मसीह कह देता है, तुम में जो बड़ा बनना चाहता है, जो प्रधान बनना चाहता है, वो पहले दास बने। यूसुफ प्रधान बनना चाहता था, उसका दर्शन था, लेकिन यूसुफ को पहले गुलाम बनना पड़ा। नीचे से सेवकाई ऊपर आती है। बहुत सारे प्रभु के दास हैं जिन्होंने अपनी सेवकाई को बॉटम से शुरू किया है, नीचे से शुरू किया है। अगर आप मेरी बात करें तो मैंने एक खंजरी से सेवा शुरू किया है, बहुत कम लोगों के साथ सेवा शुरू किया, पर हमेशा दास बन के रहा। मेरे अजीजों, यहां मैं रुककर आपको बताता हूं कि परमेश्वर का वचन कहता है, सत-, 28 पद को पढ़ें ब्रदर।
जैसे कि मनुष्य का पुत्र
अब देखिए यहां फिर यीशु मसीह अपने आप को मनुष्य का पुत्र कह के संबोधित कर रहा है। आगे,
वह इसलिए नहीं आया
वो इसलिए नहीं आया,
कि उसकी सेवा टहल की जाए,
यीशु मसीह कह रहा मैं इसलिए नहीं आया हूं कि मेरी सेवा की जाए, परंतु मैं इसलिए आया हूं
कि आप सेवा टहल करें।
आप सेवा करूं, मैं खुद लोगों की सेवा करूं, मैं लोगों को केयर टेकिंग करूं, मैं इसलिए भेजा गया हूं। और,
और बहुतों की छुड़ौती के लिए
और बहुतों की छुड़ौती के लिए, मानव जाति के उद्धार के लिए, मानव जाति के छुटकारे के लिए, मानव जाति की नजात के लिए काय को दूं?
अपने प्राण दे, अपने प्राण।
अपने प्राणों को दूं। मेरे अजीजों, प्रभु यीशु मसीह ने अपने प्राण मानव जाति के छुटकारे के लिए दिए। क्या आप मेरे साथ हैं? क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है?
आप एक अच्छे सेवक बने और एक अच्छे सेवक को सेवक बनने के लिए कुछ बातें और मैं आपके साथ शेयर करूंगा। निकालें हम पहला पतरस पांचवां अध्याय एक पद से नौ पद तक अगर अपन पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि वहां परमेश्वर का वचन मुझे और आपको क्या कहता है। पढ़िए।
तुम में जो प्राचीन हैं,
तुम में जो प्राचीन हैं यानी चरवाहे हैं या पादरी हैं, प्रचारक हैं, लीडर हैं,
मैं उनके समान प्राचीन और मसीह के दुखों का गवाह और प्रकट होने वाली महिमा में सहभागी होकर उन्हें यह समझाता हूं
हाँ, हम्म, हम्म, हाँ, पतरस कहता है मैं उन्हें ये समझाता हूं जो अपने आप को प्राचीन समझते हैं।
कि परमेश्वर के उस झुंड की
हाँ, परमेश्वर के उस झुंड की जो तुम्हारे बीच में है, पहली बात कि तुम क्या करो, उस झुंड की रखवाली करो।
जो तुम्हारे बीच में है रखवाली करो, रखवाली करो,
और पौलुस कहता है उस झुंड के लिए तुम एक आदर्श बनो। Be a good example for your sheeps. एक अच्छे लीडरशिप के लिए, लीडर बनने के लिए आपको नीचे आना पड़ेगा, आपको पांव दबाने वाला बनना पड़ेगा, आपको पानी पिलाने वाला बनना पड़ेगा, सेवा टहल करने वाला बनना पड़ेगा। हालेलुया। और उसके बाद परमेश्वर का वचन कहता है उस झुंड की तुम जो तुम्हें दिया गया है या तुम्हारे बीच में है, तुम उसकी रखवाली करो। और हाँ, ये किसी के प्रेशर में काम नहीं होना चाहिए, ये काम दबाव से नहीं करना है।
और यह दबाव से नहीं,
कुछ भी जो कुछ परमेश्वर ने आपको सेवा दी है वो दबाव से नहीं परंतु स्वतंत्र मन से, और
परमेश्वर की इच्छा के अनुसार,
हाँ, in the will of God, परमेश्वर की इच्छा है ये, ये समझ करके मुझे और आपको काम करना है।
आनंद, आनंद से
आगे आनंद से करना है, कुड़कुड़ा के नहीं करना है, और,
और और नीच कमाई के लिए नहीं,
और काई के लिए नहीं करना है।
नी,
बहुत सारे लोग नीच कमाई के लिए, धन के लालच के लिए सेवकाई करते हैं। अच्छा देखा उस पास्टर के पास गाड़ी आ गया, मैं भी सेवा करता हूं। अगर इस उद्देश्य से आप सेवा में कूदे हैं, you will be not success. आप कभी सफलता को प्राप्त नहीं करेंगे, क्योंकि परमेश्वर मनों से बड़ा है और उद्देश्यों को जानता है। चलो जी, पांच घरों में विजिट करेंगे, एक एक घर से सौ सौ रुपए मिले तो पांच सौ रुपए हो गए। अगर इस उद्देश्य से घर से विजिट करने निकले हो तो आप अपने उद्देश्य को रेक्टिफाई कर लो पहले, क्योंकि ऐसी सेवकाई फलवंत नहीं होगी।
पेट भराई तो जानवर की भी हो जाती, ध्यान रखना। और उसके बाद क्या लिखा है ब्रदर, जरा तीन पद को पढ़े।
जो लोग तुम्हें सौंपे गए हैं
जो लोग हमें सौंपे गए हैं, हमको हमको उन पर अधिकार नहीं जताना है।
उन पर अधिकार न जताओ,
देखिए, अधिकारी होने के बाद भी आपको ऐसे रहना है मानो अधिकार कुछ नहीं है हमारा, है ना। पति प्रधान है, लेकिन प्रधान होने के बाद भी उसको पति को ऐसे रहना है, भाई मैं प्रधान नहीं हूं। हम्म? पौलुस भी कहता है कि जिसके पास पत्नी हो वो ऐसा रहे मानो पत्नी है नहीं। अधिकार हमारे पास है, लेकिन उस अधिकार का एक तो मिसयूज ना करें और अधिकार जताने की कोशिश ना करें। मैं जैसे हमेशा बोलता हूं, आप डांटना चाहते हो डांटने का अधिकार प्राप्त करो। आप अपने बच्चों को डांट सकते हो। क्यों डांट सकते हो? क्योंकि आप अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ करते हो। पड़ोसी के बच्चे को आप नहीं डांट सकते, क्यों? उसके लिए आपने कभी कुछ किया नहीं है। कलीसिया में बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जिनके लिए जब आप उनके छुटकारे के लिए प्रार्थनाएं करते हैं, उनके लिए उनके दुख में सुख में कभी खड़े होते हैं, तो वो उस काम के द्वारा आप एक अधिकार को प्राप्त कर लेते हैं। और वो आप जिन, जिनके ऊपर आप अधिकार को प्राप्त कर लेते हैं, वो आपकी बात सुनते हैं, वो आपका, आपको अपना अगुवा लीडर मानने को तैयार हो जाते हैं, आपका आदर सम्मान करने को तैयार हो जाते हैं। आपके कामों के कारण, आपके प्यार के कारण वो आपके लिए निछावर होने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये है मन लगा करके जब आप प्रभु की काम करोगे तो परमेश्वर ऑटोमेटिक उनके मनों में आपके प्रति आदर और प्यार भर देगा। लेकिन आप करो धरो कुछ नहीं, बस मेरा प्रचार सुनो, मैं जो बोल रहा हूं वो सुनो, मैं जो कह रहा हूं वही होना चाहिए, ये पॉसिबल नहीं है। आगे लिखा है, तीन पद को पढ़े पूरा।
वरन झुंड के लिए आदर्श बनो,
वरन झुंड के लिए क्या बने?
आदर्श बनो।
आदर्श बने। और सेवकों के लिए आगे क्या लिखा है पढ़ो।
जब प्रधान रखवाला,
जब प्रधान रखवाला, प्रधान रखवाला कौन है? हमारा प्रभु यीशु मसीह। जब अपनी महिमा में आएगा तो क्या करेगा?
तो जब प्रधान रखवाला प्रकट होगा
पढ़िए। जब प्रधान रखवाला प्रकट होगा
तो तुम्हें महिमा का मुकुट दिया जाएगा।
तो क्या दिया जाएगा तुम्हें?
महिमा का मुकुट।
महिमा का। किसको? जिसने परमेश्वर की सेवा को निस्वार्थ भावना से मन लगाकर आनंद के साथ किया हो, नीच कमाई के लिए ना किया हो, धन प्राप्त करने के लिए ना किया हो, उद्देश्य ठीक रखा हो, वो प्रभु यीशु मसीह से उसकी महिमा का मुकुट प्राप्त करेगा।
मेरे अजीजों, परमेश्वर का वचन कहता है वो मुकुट मुरझाने वाला मुकुट नहीं है। आज शाम मैं आपसे कहना चाहता हूं, और जैसा आप सब जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने जब वो अपनी महिमा में आएगा तो वो हमें मुकुट देगा। मेरे अजीजों, हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि प्रभु हमको मुकुट देगा, हमें मेहनताना देगा, प्रतिफल देगा। आज शाम मैं अपने कथन को इसके साथ विराम देना चाहता हूं कि आप इस बात को अच्छी तरह समझ लें कि जब कलीसिया में, परिवार में कोई बात होती है, एक इंसान अपने आप को अलग कर देता है। जैसे ये दो चेले अलग हो गए और दोनों चेलों ने बोला एक को बाएँ बैठाओ, एक को दाएँ बैठाओ, तो यीशु मसीह ने इस बात को बड़े प्यार के साथ हैंडल किया और जो दस लोग उस बात से नाराज थे उनको भी बैठाकर उनसे बात किया। परिवार के मुखिया का काम होता है कि वो परिवार के लोगों को बैठाकर, कलीसिया का अगुए का काम होता है वो कलीसिया के लोगों को बैठाकर उनसे बातचीत करके जो मैटर हुआ है उसको सॉर्ट आउट करे। कई बार मैंने देखा परिवार के मुखिया इनिशिएटिव नहीं लेते। यीशु मसीह ने इनिशिएटिव लिया। यहाँ पर, यहाँ जो हमें आयत दिख रही है उसमें लग रहा है कि यीशु मसीह ने अपने चेलों को बुलाया, समझ गए थे यीशु मसीह के डिवाइडेशन की ओर बढ़ रहे हैं ये लोग, है ना? बताती ना आयत।
यीशु ने उन्हें पास बुलाकर कहा,
क्या जब उनको देखा कि ये गुस्से में है और क्रोध का कार्यक्रम चल रहा है, डिवाइडेशन का काम चल रहा है, बढ़ रहे हैं आपस में, तो यीशु ने उन्हें पास बुलाकर बैठाकर उनको समझाया कि तुम में यदि कोई बड़ा बनना चाहता है तो उसे ये करना चाहिए। कितना प्यार से यीशु मसीह ने इस चीज़ को हैंडल किया। आप अपने परिवार में जब आपके बेटा बहू लड़ते हैं, आपका परिवार में दो भाइयों में झगड़ा होता है, दो बहनों में झगड़ा होता है, है? दो दामाद आपस में लड़ते हैं, किन्हीं बातों को लेकर के, प्रॉपर्टी को लेकर के झगड़े होते हैं, आपका फर्ज बनता है कि आप अपने परिवार को लेकर बैठकर परिवार के मैटर को परिवार में सुलझाएँ।
और जब आपसे ना सुलझे तो अड़ोसी पड़ोसी के पाँच लोगों को लेकर के, रिश्तेदारों में जो समझदार लोग हैं उनको लेकर के परिवार के मैटर को सुलझाएँ। जरूरी नहीं होता कि हर परिवार का पारिवारिक मैटर जो है पादरी सुलझाएगा। और पास्टर की भी ये ड्यूटी बनती है कि पास्टर भी उसमें हस्तक्षेप कर सकता है, लेकिन शर्त ये होती है कि हस्तक्षेप करने का अधिकार उन्हें दिया जाए। मेरे अजीजों, तुम में लड़ाई और झगड़े हैं, इन लड़ाई झगड़ों को ख़त्म करें। यीशु मसीह ने इस मैटर को हाथ में लिया, हैंडल किया और इस मैटर को सॉर्ट आउट किया। यीशु मसीह ने अपने विषय में भी कहा कि मनुष्य का पुत्र इसलिए आया है कि वो बहुतों की सेवा करे और बहुतों के लिए अपना प्राण दे, छुड़ौती के लिए, छुटकारे के लिए। तो आज शाम हम इस कथन को यहाँ विराम देंगे। आशा करते हैं आज के मैसेज से आपको ये समझ में आएगा कि जो बड़ा है, जो जो बड़ा बनना चाहता है वो छोटा बने, और जो सेवक बनना चाहता है वो सेवकाई को नीचे से शुरू करे। परमेश्वर इस वचन के द्वारा आपको आशीष दे। आइए हम अपनी आँखों को बंद करें और इस वचन के आगे अपने सर को झुकाएँ और प्रार्थना करें। प्यारे परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद, तेरी स्तुति, तारीफ, महिमा, प्रशंसा करते हैं सुंदर समय के लिए प्रभु जो तूने हमारे जीवन में दिया। प्यारे खुदावंद परमेश्वर, इस समय हम दुआ करते हैं इस वचन के लिए। प्यारे खुदावंद, चेले चेलों के बीच में डिवाइडेशन हो गया, क्रोध हो गया प्रभु जी, एक दूसरे पर क्रोध करने लगे, दस एक हो गए, दो अलग हो गए, ग्रुपलिज्म हो गया प्रभु जी, और आपने बैठाकर सब चीज़ को बड़ी प्यार से शांतिपूर्वक तरीके से निपटारा किया प्यारे खुदा। तो उन्हें समझाया प्रभु जी कि ये काम इस प्रकार की बातें अन्य जातियों में होती है, दूसरे लोग आपस में इस प्रकार की बातों पर लड़ते झगड़ते हैं, तुम्हारे बीच में ऐसा नहीं होना चाहिए। तुम में यदि कोई बड़ा बनना चाहता है तो वो सेवक बने, नीचे आ जाए, नम्र बने, दीन बने। और यीशु मसीह अपने लिए भी तूने ये कहा कि मनुष्य का पुत्र जो है वो बहुतों के प्राण के लिए छुड़ौती देने के लिए अपना प्राण देता है। प्यारे परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद देते हैं तेरी समझाइश के लिए कि हमारे अंदर कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, हम कोई श्रेष्ठ नहीं है, कोई ऊँचा नहीं, कोई नीचा नहीं, कोई काला नहीं, कोई गोरा नहीं। प्रभु, सारे मतभेदों को तूने खत्म करने के लिए कहा प्रभु। प्यारे खुदान प्रभु जी, और अंत में हमने देखा कि एक सेवक को अपने झुंड के लिए रखवाली करनी है, एक सेवक को अपने झुंड के लिए आदर्श बनना है, और नीच कमाई के लिए नहीं परंतु शुद्ध मनसा से परमेश्वर की सेवा करना है। और एक समय आएगा कि जब हमें मुकुट मिलेगा प्रभु। हम यूसुफ के चरित्र को आज शाम हमने देखा प्रभु कि यूसुफ ने किस प्रकार से प्रभु अपनी सेवा को शुरू किया, किस प्रकार से वो नीचे गया प्रभु जी, और उसके बाद तूने उसे जब उठाना शुरू किया तो बहुत ऊंचाई पे भी गया और देश का प्रधानमंत्री बन गया। प्यारे खुदावंद प्रभु, हम तेरा धन्यवाद, तेरी स्तुति, तारीफ, महिमा करते हैं। इस समय कोविड नाइन्टीन से जो ग्रसित हैं उनकी चंगाई के लिए और जो अन्य बीमारियों से परेशान हैं उनकी चंगाई और छुटकारे के लिए घोषणा करते हैं। और सारी महिमा तुझे देते हुए प्रार्थना को आपके पुत्र और हमारे जिंदा खुदावंद प्रभु यीशु मसीह के जलाली और सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन। और अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रिफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक हम सबों के साथ होती रहे और हम सब बोलें आमीन। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, शेयर करें और लाइक करें। साथ में यदि आप अपने प्रार्थना के निवेदन में देना चाहते हैं तो प्रार्थना टावर के नंबर स्क्रीन पर हैं, उनका इस्तेमाल करें। साथ में शनिवार की जो सभा है उसका लिंक, जूम के जो लिंक है वो आप इन प्रेयर टावर के नंबर्स पर बातचीत करके प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। साथ में इस सेवा को आगे बढ़ाने में आपकी सहायता की ज़रूरत है, उसके लिए आप हमारे लिए निरंतर प्रार्थना करें। और साथ में बैंक अकाउंट की डिटेल स्क्रीन पर है, यदि आर्थिक सहयोग आप भेजना चाहते हैं। Thank you very much and may God bless you. घर में रहें, सुरक्षित रहें। कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे। धन्यवाद।